Hello students, good afternoon all of you. ये देखो हमारा subject है आज का math. तो math में हमने क्या किये थे पहले? count करके हमने circle किया था. अब count करके हमने क्या करना है? tick करना है. हमें जो भी things दिये हुई हैं, जो भी fruits दिये हुई हैं इसमें, तो उसको count करेंगे और जो भी हाँ पर number दिये हैं, इस picture से जो math होते हैं, count करके हम उसको tick करेंगे. count करके, let us start. 1, 2, 3, 4. तो ये कितने apple है? 4. और यहाँ पर number कितने बने हुए है? 2 और 4. तो हम किसको tick करेंगे? 4 को. क्योंकि apple कितने है? 4. ये क्या है? mango. mango. mango को count करेंगे. 1, 2, 3. तो देखो number 3 कौन सा है? which number is 3? ये, tick. ये देखे, orange. ये कौन सा fruit है? orange. orange तो 1 है. 1 की तो अच्छी तरह से आपको recogeneration हो चुकी होगी. क्योंकि starting में हमने 1 ही किया था. ये रहा हमारा 1. इसको हमने tick किया. next fruit, banana. count किजिए 1, 2. तो हमारा number 2 का है? ये नो-नो. ये तो 3 है. ये number 2. तो हमेशे क्या करेंगे? tick करेंगे. ये देखे, पियर. ये देखे, पियर नहीं. ये क्या है? गवावा. अम रूद. आप सभी खाते हैं ना? आजकल तो season भी है. तो ये count किजिए. 1, 2, 3, 4, 5. तो कितने गवावा हैं ये? 5. तो हम किसे tick करेंगे? इसे? नहीं. ये तो number 4 है. तो हमें किसे tick करना है? 5 को. तो ये हमारा number 5 है. ओके? आप ऐसे ही count कीजिए. और tick कीजिए. घर पे कोई भी things हो, ऐसे बनी होई हो. 2, 3, 4, 5, 6, 7. तो आप उनको कहीं भी और भी आप उनको count करवा सकते हैं. पिर answer requires हैं उनकी book पर भी आप picture बना कर दें और निचे ऐसी number डालें तो आप उनको tick करवाई से. ओकी? थेंक्यू.